हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा। स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों बात करेंगे आज का मैच समर लीग का, Chicago Bulls versus New Orleans Pelicans. अभी दोस्तों इस बार वॉइस आपको बिल्कुल क्लियर आ रहा होगा क्योंकि दोस्तों माइक माइक जो है वो रेडी हो गया है, ठीक है। पिछले कुछ वीडियो में माइक का यूज़ नहीं किया था तो इसलिए सॉरी। अभी आपको इसी तरह से क्लियर वॉइस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आज दोस्तों बात करने वाले हैं समर लीग के बारे में। मैं आपको जो मेरे थॉट्स है इस मैच के बारे में बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपने देखा होगा कल यहाँ पे दो मैचेस थे, ठीक है, समर लीग के, जिसमें से दोस्तों दोनों मैच किसी भी मैच की स्टार्टिंग लाइनअप और स्कोर इन्फॉर्मेशन आउट नहीं हुआ था। रिसेंटली दोस्तों शिकागो बुल्स ने यहाँ पे समर लीग जो उसके प्लेयर्स होते हैं उसका रोस्टर होता है, उसने एक भी मैच नहीं खेला। जहाँ पे पेलिकेंस की बात करूँ दोस्तों तो पेलिकेंस ने भी दोस्तों यहाँ पे एक भी मैच नहीं खेला। तो इसमें दोस्तों हमें एक्सपीरियंस के मुताबिक टीम बनानी पड़ेगी कि कौन कौन से प्लेयर्स है जिसको कोच मौका दे सकते हैं। ये समर लीग में दोस्तों बड़े प्लेयर्स नहीं खेलने वाले, जो छोटे छोटे प्लेयर्स होते हैं वही खेलते हैं, ठीक है। यानी कि दोस्तों ड्रीम इलेवन में, सॉरी दोस्तों जो एनबीए होता है उसमें जो रोल प्लेयर्स होते हैं उससे भी जो छोटे होते हैं, जब भी वन साइडेड मैच होता है जब खेलते हैं वो सारे प्लेयर्स खेलने वाले हैं, ठीक है। कुछ प्लेयर्स होते हैं मेन, लेकिन बहुत कम। तो जेलन एडम्स को दोस्तों शिकागो बुल्स की तरफ से आप जानते होंगे, अगर इसको मौका मिला तो मैं इसको ही लेने वाला हूँ, अगर ये स्टार्ट करता है तो इसको मैं लेने वाला हूँ। उसके बाद रॉबिन्सन के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, जेरोम रॉबिन्सन दोस्तों बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, इसलिए मैं उसको लेने वाला हूँ, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से स्टार्टिंग लेने पे भी आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी दोस्तों इस गेम का कोई पिछले गेम का स्टेट्स अवेलेबल नहीं है, हमें एक्सपीरियंस के मुताबिक आपको दोस्तों टीम बनानी है, ठीक है। जहां पर दोस्तों मैं आपको हेल्प करूंगा कि कौन-कौन से प्लेयर्स अच्छे हैं, कौन-कौन से प्लेयर्स जो है यहाँ पे आपको लेने चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत कम लोगों के पास नजर जाएंगी डेमियन दोस्तों के ऊपर, ठीक है। दोस्तों बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है, अटैकिंग खिलाड़ी है, और बात करूँ तो पॉइंट गार्ड है और थ्री पॉइंटर शूटर भी है दोस्तों। अगर चल गया तो भाई यार बहुत ही अच्छा खेल खेल सकता है और ये आपके लिए ग्रैंड लीग की बहुत अच्छी पिक है। तो भाई लोग इसकी स्कोर और लाइनअप के लिए ये है दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल, जहां पे आपको स्कोर अगर मिलेगा और लाइनअप मिलेगा तो आपको सबसे फास्ट यहां पे मिलेगा, ठीक है। ड्रीम इलेवन की टीम दोस्तों अपडेट मिलेगी। उसके बाद दोस्तों आज हमने समर लीग के एक मैच खेला था लेकर्स वाला, तो उसमें दोस्तों 190 पॉइंट्स टोटल स्कोर हुए थे और काफ़ी लोगों ने विनिंग किया हुआ है, तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे गिव अवे होता है, सभी तरह का इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, याद रखना, मिस नहीं करना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो Flame Sports पे तो ज़रूर से ज़रूर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों यहाँ पे दो प्लेयर्स है, ठीक है। दोस्तों बहुत ही अच्छा प्लेयर है, लेकिन दोस्तों मुझे एक बात का दिक्कत ये है कि हमने दोस्तों को लिया तो रॉबिन्सन भी गार्ड है, एडम्स भी गार्ड है, दोस्तों भी गार्ड है। तो दोस्तों कोच जो है किसको मौका देगा, ये तो दोस्तों जब डेडलाइन टाइप पास होगा तो अगर हमें मौका यानी कि दोस्तों जो स्कोर मिला, लाइनअप मिला, तो हम दोस्तों अच्छी तरीके से टीम बना सकते हैं। तो इसकी वजह से दोस्तों ए मैच में आपको जी एल ही खेलना है, अगर एस एल खेलना है तो अपने रिस्क पे खेलना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है अभी शिकागो के बारे से अभी शिकागो के बारे में ही बात करने वाले हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे टाइलर बे की बात करूँ तो टाइलर बे का परफॉर्मेंस दोस्तों बात की जाए तो ठीक ठाक है, लेकिन दोस्तों कल और मेन प्लेयर्स के थ्रू खेला, यानी कि दोस्तों स्टार्टिंग लाइनअप में आया और शायद 25 से 30 मिनट खेला, तो ये अच्छी तरीके से काम कर सकता है। ओमारी स्पेलमैन के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, बहुत ही अच्छा पावर फॉरवर्ड सेंटर खेलता है जिसको मैं लेने वाला हूँ, ठीक है। तो शिकागो बुल्स की तरफ से ये तीन मेन प्लेयर है, अगर इन तीनों को अगर खिलाते हैं तो अच्छा रहेगा, वरना जो बाकी के प्लेयर्स है उस पर हमें फोकस करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे शिकागो की तरफ से, यहाँ पे तो कोई आप देख सकते हो मार्को यहाँ पे साइमोनोविच है, ये बहुत ही अच्छा है, लेकिन दोस्तों अगर उसके कोच ने उसको टाइम नहीं दिया तो हम क्या करेंगे, इसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट मैच है शिकागो बुल्स का, हमें पहले ये देखना है कि उसके कोच जो है क्या ट्राई करते हैं, कौन से यानी कि कौन कौन से प्लेयर्स ट्राई करते हैं, ये हमें देखना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे न्यू ऑर्लियंस पेलिकन्स के बारे में बात करेंगे तो अल्वाराडो दोस्तों अच्छा गार्ड है, आप ले सकते हो, ठीक है, अल्वाराडो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है लौजाडा है, दोनों के दोनों दोस्तों बेस्ट है, लेकिन प्राइम यानी कि दोस्तों यहाँ पे गार्ड कौन करेगा, ठीक है, जो दोस्तों 30-35 मिनट गार्ड करता है मेन खिलाड़ी, वो इन दोनों में से कौन होगा ये हमें देखने की ज़रूरत है, जो हमें नहीं मालूम। अगर कल मालूम चलता है तो आपको टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्मेशन मिलेगा, ये बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन होता है। लईस जूनियर के बारे में दोस्तों बहुत यहाँ पे बात करूँ तो ठीक ठाक है, ऐसा कोई खास नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे हिल भी उसके साथ है, ठीक है, मालकोम हिल। तो हिल को भी दोस्तों आपको अगर लेना है तो भाई दोनों में से आप दोनों को ले सकते हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन यार बात की जाए तो आपने देखा होगा रिसेंटली समर लीग के मैच में जो मेन प्लेयर्स होते हैं उसको दोस्तों कम समय मिलता है, तो यही एक दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो इसकी न्यूज़ का इंतज़ार आपको करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों डीलो को आप पिक कर सकते हो, एक अच्छा फॉरवर्ड खेलता है। उसके बाद एस जोन्स से उससे अच्छा मेरे ख्याल से डीलो हो सकता है अगर इसको टाइम मिले तो अच्छा तो ये है, लेकिन अगर जोन्स को दोस्तों टाइम ज़्यादा मिल गया तो फिर तो यार डीलो को तो परफॉर्मेंस डाउन होगा, तो इसकी वजह से दोस्तों ये रिस्की मैच है, ठीक है। उसका दोस्तों होम्स अच्छा रहेगा आपके लिए पावर फॉरवर्ड सेंटर में, और उससे अच्छा दोस्तों नाजी मार्शल रहेगा। नाजी मार्शल को दोस्तों खेलते हुए मैंने देखा है, काफ़ी अच्छा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे शिकागो बुल्स की तरफ से ये जो आपको पैट्रिक विलियम्स दिख रहा है, ये दोस्तों बहुत ही कम लोगों को मालूम होगा, ये बहुत ही अच्छा दोस्तों पिछले सीजन शिकागो बुल्स की तरफ से NBA में पैट्रिक विलियम्स ने स्टार्ट किया था, तो ये खिलाड़ी आपके लिए अच्छा हो सकता है, ठीक है। स्मॉल फॉरवर्ड में दोस्तों डी लियो को आप ले सकते हो, बे को ले सकते हो, ठीक है। आपको जिसको लेना है आप दोनों में से किसी को पिक कर सकते हो। अगर आपको डीलो को लेना है तो ले सकते हो, जहां पे आपको बस सीतू है और एम राइट है। अगर आपको दोनों को ट्राई करना है तो नहीं कर सकते, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है, तो आप ट्राई कर लेना। उसके बाद दोस्तों स्टार प्लेयर और वाइस कैप्टन की बात करो तो रॉबिन्सन को आप स्टार प्लेयर रख सकते हो। वाइस कैप्टन के लिए दोस्तों दो ऑप्शन रहेंगे, पैट्रिक विलियम्स और ओमारी स्पेलमैन, जिसमें से दोस्तों अभी दोस्तों पावर फॉरवर्ड में जो सारे के सारे खिलाड़ी है इसको दोस्तों आप रख सकते हो कैप्टन और वाइस कैप्टन, ठीक है। कैप्टन के लिए दोस्तों रॉबिन्सन भी अच्छा ऑप्शन रहेगा। अभी ये देखना है जेलन एडम्स होता है, रॉबिन्सन होता है, दोनों में से दोस्तों बात की जाए तो एक मेन पॉइंट गार्ड कौन खेलता है, ठीक है, तो ये हमें देखना पड़ेगा। तो I hope आपको समझ में थोड़ा बहुत तो आ गया होगा। तो बाकी दोस्तों ये प्रैक्टिस टाइप का आप मैच कह सकते हो। अगर बात की जाए तो एक प्रैक्टिस मैच तो नहीं है, लेकिन समर लीग है दोस्तों, लेकिन एनबीए के मुताबिक अगर हम, हम अगर कंपेयर करें तो ठीक है। तो बाकी दोस्तों आगे आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर ले। Bye friends, Hare Krishna, take care.